हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका थ्योरी ऑफ एब्रोगेशन में। मैं हूं सिद्धि और आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों से बात करने जा रही हूं Gyanvapi Mosque case पर। तो आज की इस वीडियो में हम लोग पूरी चर्चा करेंगे इस केस पर। हम देखेंगे कि कहाँ से ये इशू शुरू हुआ, उसके बाद धीरे-धीरे हर एक डेट पर, कोर्ट की हर एक तारीख में इसमें क्या-क्या डेवलपमेंट्स हो रही हैं। इस केस के ऊपर बात करने से पहले आप लोगों के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन। अगर आप में से है कोई जुडिशियल एस्पायरेंट और चाहते हैं जुडिशरी की तैयारी करना, तो अब आप लोग घर बैठे-बैठे जुडिशरी की प्रिपरेशन कर सकते हैं हमारे मेंबरशिप प्लान से। हमारे मेंबरशिप प्लान के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आप स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर WhatsApp करके ले सकते हैं या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा जिससे आप हमारे मेंबरशिप प्लान के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। तो सबसे पहले ये इशू सामने आया 1991 में, जब प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट बना। प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट ये कहता है कि 1947 आज़ादी के टाइम तक हमारे जो भी धार्मिक स्थल थे उनको जो भी नाम दिया गया, चाहे फिर वो कोई मस्जिद था, चाहे फिर वो कोई मस्जिद था, उन्हें जो भी नाम दिया गया वो सब के सब वैसे ही रहेंगे, उनमें कोई बदलाव नहीं किया जाएगा। 1947 तक जो जैसा था रिलीजियस प्लेस वो वैसी ही रहेगी। अब ये जो केस है ये 1991 से ही इसकी रूट स्टार्ट हुई। पहला पिटिशन फाइल किया गया, जिस पहले पिटिशन में हिंदूज की तरफ से ये पिटिशन आया जिसमें उन्होंने ये डिमांड करी कि हमें Gyanvapi कॉम्प्लेक्स में पूजा करने दी जाए, क्योंकि उनका कहना ये है कि Gyanvapi Mosque जहाँ बना है वहाँ पहले हमारा काशी विश्वनाथ टेम्पल था, तो इसीलिए वो जगह पर हमारा हक है और वहाँ पर हमें पूजा करने दी जाए। साथ ही हिंदुओं ने तीन डिमांड्स रखी। उन्होंने सबसे पहले तो ये कहा कि Gyanvapi Mosque के का जो कॉम्प्लेक्स है उसे पूरा काशी टेम्पल डिक्लेयर कर दिया जाए। दूसरा उन्होंने ये बोला कि यहाँ मुस्लिम्स की एंट्री बंद कर दी जाए, और तीसरा उन्होंने ये बोला कि इस मस्जिद को डिमोलिश कर दिया जाए। अब ये तीन डिमांड्स हमारे सामने आई 1991 में। अब इसके बाद आता है 1998 में एक फ्रेश केस जो फाइल किया गया Anjuman Intezamia Masjid committee. Allahabad high court में इस कमेटी ने एक फ्रेश केस फाइल करा। मुस्लिम्स की तरफ से आमतौर पर यही कमेटी सामने आती है, बहुत फेमस कमेटी है। तो यहाँ पर उन्होंने आकर के बोला कि भाई ये जो टेम्पल मॉस्क के लैंड का डिस्प्यूट चल रहा है ये तो सिविल कोर्ट में एडजुकेट नहीं हो सकता है, जैसा लॉ ने परमिट ही नहीं किया है, तो सिविल कोर्ट में तो ये डिस्प्यूट नहीं चल सकता है। तो इस केस को सुनकर, इस बात को सुनकर हाई कोर्ट ने यहाँ पर स्टे लगा दिया 22 इयर्स का। प्रोसीडिंग्स जो लोअर कोर्ट में चल रही थी उन पर हाई कोर्ट ने स्टे लगा दिया 22 साल का। अब 22 साल तक इस केस को टच ही नहीं किया गया। अब उसके बाद सीधा आ जाता है 2019। 2019 में ये इशू रिवाइव हुआ जब एक पर्सन रस्तोगी, इन्होंने प्ली फाइल करी स्वयंभू ज्योतिर्लिंगा भगवान विश्वेश्वरा जो वाराणसी डिस्ट्रिक्ट के थे, उनके नाम के अंडर उन्होंने एक वाराणसी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में एक इशू फिर से फाइल किया, ठीक है। उन्होंने ये डिमांड करा कि ये जो डिस्प्यूटेड एरिया है इस पर हमें आर्कियोलॉजिकल सर्वे चाहिए, और उन्होंने अपने आप को स्वयंभू ज्योतिर्लिंग भगवान का नेक्स्ट फ्रेंड बताया। तो उन्होंने बोला कि हमें यहाँ पर पूरा एक, एक सर्वे चाहिए जिसके बेसिस पर हम ये देख सकें कि यहाँ काशी विश्वनाथ टेम्पल होना चाहिए या फिर यहाँ पर Gyanvapi Mosque होना चाहिए। चलिए अब इसके बाद मेजर इशू आता है 2020 में, जब फिर से रिवाइवल हुआ इशू का, जब अंजुमन इंतजामिया मस्जिद कमेटी ने फिर से इंटरवीन करा और उन्होंने अपोज करा कि नहीं, सर्वे बिल्कुल नहीं होना चाहिए, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का सर्वे यहाँ बिल्कुल नहीं होना चाहिए Gyanvapi Mosque में। बट 2020 में पेटिशनर ने फिर से लोअर कोर्ट में अप्रोच करा और उन्होंने बोला कि नहीं, ये जो स्टे है, जब आपने स्टे लगाया है तो हम लोगों के पास ये हक है कि हम इसमें डिमांड कर सकते हैं केस में, और हमने जो डिमांड करी है आप उस डिमांड को एक बार ढंग से देखिए। तो उसके बाद जब उन्होंने अप्रोच करा लोअर कोर्ट में और उन्होंने बोला कि आप हियरिंग को रिज्यूम कीजिए, जिस पे इलाहाबाद हाई कोर्ट ने स्टे लगाया था आप उसे रिज्यूम कीजिए। अब इसी के बाद बात आ जाती है मार्च 2021 तक, जहां पर प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट 1991 के सस्टेनेबिलिटी के ऊपर क्वेश्चन उठ जाता है। अब क्या होता है, ये केस देखते हैं सुप्रीम कोर्ट, जिसके बेंच को हैंडल करते हैं chief justice S A Bobde, जो हमारे फॉर्मर चीफ जस्टिस थे। तो उन्होंने यहाँ पर इस केस में इंटरवीन क्यों करा, क्योंकि उनके पास क्वेश्चन आया था प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट 1991 की क्या वैलिडिटी है इसके ऊपर। तो इसीलिए उन्होंने इंटरवीन करा, क्योंकि एक P I I, P I L I थी, पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन फाइल हुआ था, जिसको फाइल किया था एडवोकेट अश्विनी कुमार उपाध्याय ने, और उन्होंने क्वेश्चन किया था प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट की वैलिडिटी के ऊपर। तो मार्च 2021 में कोर्ट ने इसको डील किया। अब इसके बाद अगस्त 2021 में फिर से हियरिंग हुई, जिसमें Gyanvapi Mosque फिर से लाइमलाइट में आया। अब वो लाइमलाइट में क्यों आया, क्योंकि उस टाइम पर पांच हिंदू डिवोटीज ने, पांच हिंदू विमेन ने एक पिटिशन फाइल कर दिया वाराणसी कोर्ट में। अब इस पिटिशन से सारा खेल बिल्कुल पलट गया। यहाँ पे इन्होंने क्या परमिशन मांगी, यहाँ इन्होंने परमिशन मांगी कि हनुमान, नंदी, श्रृंगार गौरी, हमें इन लोगों की पूजा करने दी जाए। इन लोगों का जो स्थल है वो Gyanvapi कॉम्प्लेक्स के अंदर है, जहाँ पर वहाँ वो जो ज्योतिर्लिंगा था वहाँ पर है। और हम ये चाहते हैं कि आप लोग हमें चाहे Gyanvapi Mosque की जो बाउंड्री है ना, वहाँ बाउंड्री से ही आप हमें इनकी पूजा करने दी जाए, बट हमें पूजा करने के लिए परमिशन दी जाए। अब ये जो पिटिशन था इसमें ये भी बोला गया कि आप सारे के सारे लोगों को, स्पेसिफिकली मुस्लिम्स को ट्रिगर पे रखा गया और ये बोला गया कि उन्हें रेस्ट्रिक्ट कर दीजिए कि हमारे कोई भी आइडल्स को डैमेज ना करें।
अगस्त 2021 में जब ये पिटिशन आया तो उसके बाद अप्रैल 2022 तक बात टल गई। इस पिटिशन के बेसिस पर वाराणसी कोर्ट ने अपॉइंट करा एक एडवोकेट कमिश्नर और ऑर्डर करा कि ऐसा है, कॉम्प्लेक्स की वीडियोग्राफी करवाइए, वीडियोग्राफी सर्वे करवाइए, उसके बेसिस पर हम लोग ये डिसाइड करेंगे, हम लोगों को ये प्रूफ्स मिलेंगे, हम एविडेंस के तौर पर ये डिसाइड करेंगे कि भाई यहाँ पर क्या चीज़ पहले थी, क्या चीज़ बाद में आई, किस चीज़ का अब यहाँ होना चाहिए और किस चीज़ को नहीं होना चाहिए। अब ये जो डिसीजन था इसे फिर से चैलेंज करा अंजुमन इंतजामिया मस्जिद कमेटी ने इलाहाबाद हाई कोर्ट में फिर से चैलेंज करा, बट इस टाइम इलाहाबाद हाई कोर्ट ने ऑर्डर को अपहेल्ड कर दिया। ठीक है, अब इसके बाद सिक्स मई 2022 वीडियोग्राफी सर्वे जो था कॉम्प्लेक्स का वो अलाउ कर दिया गया था। तो उस टाइम पर फिर से एप्लीकेशन फाइल की गई थी और ये बोला गया था कि भाई बायसनेस चल रही है, ठीक है, और ये बायसनेस नहीं चलेगी क्योंकि हिंदूज को लगता था कि कोर्ट मुस्लिम की साइड जा रहा है, मुस्लिम को लगता है कि कोर्ट हिंदूज की साइड जा रहा है। हिंदूज ये चाहते हैं कि यहाँ से Gyanvapi Mosque को हटा दिया जाए, काशी विश्वनाथ टेम्पल रहे, मुस्लिम्स की एंट्री भी ना रहे। मुस्लिम्स चाहते हैं कि यहाँ से भाई हमारा Gyanvapi Mosque ना हटे, हमारा मॉस्क है यहाँ पर और कोई इस तरीके का प्रूफ ना हो कि भाई मॉस्क नहीं था पहले या काशी विश्वनाथ टेम्पल था पहले या मॉस्क को डिमोलिश करना चाहिए। तो वो ये चाहते हैं कि भाई हिंदूज हमारे मॉस्क में इंटरवीन ना करें और हमारा मॉस्क बना रहे। अब इसी के साथ साथ बात आगे बढ़ी ट्वेल्थ में 2022 पे, जहां पर कोर्ट ने रिफ्यूज़ कर दिया कि अजय मिश्रा ने कोई बायसनेस नहीं करी है, हम इन्हें नहीं हटाएंगे, हमने इनको जो अपॉइंट किया था हम उन्हें नहीं हटाएंगे। साथ ही साथ उन्होंने अपॉइंट करा सीनियर एडवोकेट विशाल सिंह को कि आप सर्वे को सुपरवाइज कीजिए। उन्हें अपॉइंट किया गया एज स्पेशल एडवोकेट कमिश्नर कि ठीक है अजय मिश्रा एडवोकेट कमिश्नर है, आप स्पेशल एडवोकेट कमिश्नर बन करके थोड़ा और उसको चीज़ों को विजिलेंस में रखिए। अब ये जो टीम थी इन्हें बोला गया कि आप सेवनटीन्थ मई तक अपनी पूरी रिकॉर्ड की डिटेल्स दे दो। अब इसके बाद बात आती है ट्वेंटियथ मई पर। केस की प्रोसीडिंग्स जो हैं अब यहाँ पर ट्रांसफ़र कर दी गई एक डिस्ट्रिक्ट जज को, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट को ऐसा लगता है कि ये जितना सेंसिटिव केस है इसे कहीं ना कहीं कोई सीनियर जुडिशियल ऑफिसर डील करें जिन्हें कम से कम 25 से 30 साल का एक्सपीरियंस हो तो ही बेटर रहेगा, क्योंकि इतने सेंसिटिव केस को वही अच्छे से डील कर पाएंगे। तो अब इसके बाद हमारे पास आती है ट्वेल्थ सितंबर 2022। ट्वेल्थ सितंबर 2022 को वाराणसी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने डिसमिस कर दी जो एप्लीकेशन फाइल करी थी अंजुमन इंतजामिया मस्जिद कमेटी ने, और उन्होंने ये बोला था कि भाई ये जो पांच पिटिशनर्स, जिन पांच औरतों ने जो पिटिशन फाइल किया था ना कि हमें पूजा करने दी जाए, चाहे हमें मॉस्क की बाउंड्री से ही पूजा करने दी जाए, ये गलत है। तो अंजुमन इंतजामिया मस्जिद कमेटी ने कहा था कि भाई इनके पिटिशन को तो अलाउ ही नहीं होना चाहिए, ये ये गलत है, ये परमिशन इन्हें कभी नहीं मिलनी चाहिए। तो 12 सितंबर को कोर्ट ने इस कमेटी की एप्लीकेशन को डिसमिस करा और ये बोला कि नहीं, हर एक इंसान के पास राइट टू वर्शिप है, तो हम ऐसा नहीं कर सकते, इनका पिटिशन कम्प्लीटली मेंटेनेबल है, उनके पास राइट टू वर्शिप है, हिंदू डीटीज़ को पूजा करने का उनका अधिकार है, और अगर वो हिंदू डीटीज़ Gyanvapi Mosque के अंदर हैं तो अब उस पर डिसीजन होगा कि किस तरीके से वहाँ पर वर्शिपिंग अलाउ की जाएगी, किस तरीके से नहीं की जाएगी, बट उनका राइट टू वर्शिप वायलेट नहीं किया जाएगा।
अब इसके बाद जो डेट रखी थी वो थी 22 सितंबर। 22 सितंबर को वाराणसी कोर्ट ने एक नोटिस इशू करा मुस्लिम साइड को, कमेटी को इशू करा, क्योंकि हिंदूज ये चाहते थे कि जो हमारा शिवलिंग था वहाँ पर, जो ज्योतिर्लिंगा था, उसकी कार्बन डेटिंग की जाए। मतलब कंप्लीट ये एक प्रोसेस होता है जिससे पूरा बैकड्रॉप में जाया जाए और ये देखा जाए कि ये चीज़ कब बनी, इसकी इनिशिएशन कब हुई, ये कैसे कैसे बनी, वो कंप्लीट उसकी एक कार्बन कॉपी निकाल ली जाती है हिस्ट्री में से जा करके। तो ट्वेंटी सेकेंड सितंबर को वाराणसी हाई, वाराणसी कोर्ट ने ये नोटिस दे दिया मुस्लिम साइड को कि भाई हिंदूज जो हैं वो ये चाहते हैं कि कार्बन डेटिंग की जाए शिवलिंग की, जो आपके Gyanvapi Mosque में स्थित है। अब इसके बाद नेक्स्ट डेट रखी गई ट्वेंटी नाइन्थ सितंबर। तो ट्वेंटी नाइन सितंबर को हाई कोर्ट ने बोला, जो डायरेक्टर जनरल हैं आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया को, कि आप एक अपना पर्सनल एफिडेविट फाइल कर दीजिए, क्योंकि सारी की सारी जो रिकॉर्डिंग्स हो रही हैं, जो वीडियोग्राफीज हो रही हैं, जो सर्वे हो रहे हैं, वो भाई आर्कियोलॉजिकल सर्वे इंडिया के अंडर हो रहे हैं। तो इन्हें बोला कि आप एक अपना पर्सनल एफिडेविट फाइल कीजिए और उनको डेट दी है अक्टूबर एटीन तक की। अब इतना हॉट इशू चल रहा है तो अक्टूबर 18 तक का वेट करते हैं। जितनी भी रिसेंट डेवलपमेंट्स इस केस में आएंगी, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, स्पेसिफिकली हम हर लॉ डोमेन के एग्जाम के हिसाब से देखें तो भी ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लीगल करंट अफेयर के पॉइंट से। तो हम इस पे आने वाली हर एक डेवलपमेंट के बारे में आपसे बात करेंगे। I hope यहाँ तक मैंने आपको Gyanvapi case के बारे में जितना बताया वो आपको समझ आ गया होगा। अगर इससे रिलेटेड आपका कोई डाउट होता है या सजेशन होता है तो प्लीज़ कॉमेंट बॉक्स में आइए और आगे आने वाली लीगल डेवलपमेंट्स के अपडेट तक बने रहिए हमारे चैनल के साथ। So stay tuned to us and thank you for watching friends.